आप एक एक वर्ड लिखते वे साथ साथ को भी परणाउंस किया करें हम जब बार पार उनका उसके फॉनिक्स को साथ साथ परणाउंस करेंगे न सीख हर वर्ड को लिखते वे हम बौलेंगे सीख तो यह देखे ट्रस्ट मी इतने अच्छे तरीके से यह फॉनिक्स च्याद हो जाएंगे बच्चे को कि किसी और चीज की जरुवत ही नहीं पड़े साथ में सी का पतला जीगा कि सी का फॉनिक्स है और साथ में उनको उसकी बेसिकली उसकी शेप है सी का पतला जीए क्रिए यह सी है ये साउंडर लिखने में यह ऐसा होता है एक कामसे हम तीन चीज़एं कर सकते टीनोग सो सीख कै आ हमाई पर पास capital जो सीगा वहता है माई प और जो small c है वो आता है center वाली two lines में it's also half circle same to same वो दौनों लिखने वे बिलकुल same होते हैं just in में difference यह होता है कि जो capital C है वो उपर वाली three lines में होता है और जो small c है वो center वाली two lines में होते है color the objects that start with the letter see आपको इन objects पे color करना है जो letter C से start होते है so like आप मुझे प्ताएं first letter first कौन सा है camel क्या है camel so camel क्यों पहले क्या sound आ रहा है kh so its case का मतलब है कि यह C से start होता है तो हम इसमें क्या कर देंगे color very good okay okay यह उसके बाद है हमारे पास catrapillar क्या है यह catrapillar catrapillar के पहले कौन सा sound रहा है kh क्या सा उला रहा है हम इसमें कौन सा color करेंगे class जो अंसा आप दिल चाता है आप कर सकते हैं like मैं तो green करी हूँ मुझे हमेशा से catrapillar green color में ही अच्छा लगए अच्छा लगए अच्छा लगए अच्छा बढ़ी बात it's not kh C का sound kh नहीं होता C का sound kh के का sound का होता है इसमें reference है और पामेशा से शुरू से बलते हैं सहाता है का मिक्स करता है ठीक है C का sound कर और के का sound है कर color का next जी color दा capital letter C सिर्फ हमने capital letters को ही color करना है आप अपनी मर्जी के कोई भी color ले सकते नहीं बलके आपको red color ही करना है capital letter C red तो हमसे red color ठीक है